हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब लोग? मैं निहारिका फिर से एक बार आप सब बच्चों का स्वागत करती हूँ आपकी आज की क्लास में, और मैं उम्मीद करती हूँ आप सब बच्चे मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और खूब बढ़िया से अपनी पढ़ाई कर रहे होंगे। तो बच्चों फाइनली आप लोगों का दिवाली वीक ओवर हो चुका है। दिवाली वीक ओवर करके अब हम लोग आ गए हैं हमारे बैक टू बेसिक्स के ऊपर, अपनी पढ़ाई के ऊपर। तो बच्चों लास्ट लेक्चर में हम लोगों ने किंगडम ऑफ फूल्स नाम का एक चैप्टर किया था और आज की क्लास बच्चे आप लोगों के लिए ग्रामर सेशन होने वाला है। इस ग्रामर सेशन में बच्चे हम लोग करने वाले हैं determiners, जैसा कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख ही पा रहे हैं। तो बच्चे determiners grammar का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है। Determiners क्या है? Determiners grammar का एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कॉन्सेप्ट है जो हमारी आज की क्लास में हम लोगों ने करना है। अब determiners क्या होते हैं, इनके क्वेश्चंस कैसे पूछे जाते हैं, कैसे आपको करना है, वो सब मैं आप लोगों को आज की क्लास में सिखाऊंगी। तो बिना किसी देरी के बच्चे स्टार्ट करते हैं हमारे आज की class. Topics to be covered में आप सब लोग अपनी हेडिंग डाल देंगे determiners, और आप लोग अपने रजिस्टर्स लेकर बैठ जाएंगे क्योंकि determiners को तमीज से समझना बहुत ज्यादा जरूरी होगा हम सब बच्चों के लिए। तो बच्चे पहला सवाल आता है दिमाग में कि मैम ये determiners आपने स्क्रीन पर तो लिखा, लेकिन determiners का मतलब क्या होता है? तो बच्चे determiners कुछ ऐसे शब्द होते हैं। Determiners क्या होते हैं? Determiners कुछ ऐसे वर्ड्स होते हैं जो किसी ना किसी चीज को डिस्क्राइब कर रहे होते हैं, ठीक है। ये डिस्क्राइब करते हैं किसी ना किसी चीज को, उसकी क्वालिटी, क्वांटिटी, किसी भी चीज के बारे में बता सकते हैं। अब एक सवाल आता है कि मैम फिर एडजेक्टिव्स भी तो यही होते हैं, एडजेक्टिव्स भी तो किसी चीज की क्वालिटी के बारे में बताते हैं। लेकिन बच्चे एडजेक्टिव्स जिस समय पर सिर्फ नाउन की क्वालिटी बता रहे होते हैं, determiners किसी भी चीज की क्वालिटी के बारे में, क्वांटिटी के बारे में, एडिशनल इंफॉर्मेशन के बारे में उसको डिटरमाइन करने में हमारी मदद करता है, ठीक है। अब determiners क्या होते हैं, कैसे करने हैं बच्चे वो समझते हैं। ये वर्ड्स होते हैं जो किसी ना किसी चीज को डिस्क्राइब करते हैं। हमारे पास कुछ अलग-अलग तरीके के determiners हैं बच्चे जो हम लोग हमारी आज की क्लास में करने वाले हैं। हमारे पास कौन से कौन से determiners होते हैं? तो बच्चे determiners के बारे में अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले determiners जो हम लोग करेंगे उन्हें कहा जाता है बच्चे आर्टिकल्स, ठीक है। सबसे पहले determiners जो हम लोग हमारी आज की क्लास में शुरू करेंगे उनका नाम है आर्टिकल्स। बच्चे आर्टिकल्स हम सब बच्चे बचपन से पढ़ते आए हैं, लेकिन इन आर्टिकल्स का मतलब क्या होता है आप लोगों को बच्चे याद रखना है कि आर्टिकल्स दो तरीके के होते हैं। एक तो होते हैं बच्चे डेफिनाइट आर्टिकल्स और एक होते हैं इनडेफिनाइट आर्टिकल्स। डेफिनाइट आर्टिकल्स कौन से होते हैं बच्चे? ये जो फिक्स वाले होते हैं जिनमें इंफॉर्मेशन फिक्स्ड होती है। डेफिनाइट आर्टिकल्स में हमारे पास एक आर्टिकल आता है द, और इनडेफिनाइट आर्टिकल्स में हमारे पास दो आर्टिकल्स आते हैं ए और एन। अब इनका यूज कहाँ कहाँ पे होता है? तो बच्चे पहली चीज जो आप लोग ध्यान रखेंगे वो ये है कि ए और एन हमेशा सिंगुलर के साथ यूज किए जाते हैं, ठीक है। ये कहाँ यूज किए जाते हैं? ये हमेशा सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ यूज किए जाते हैं। ये हमेशा वहां पे यूज किए जाते हैं जहां पर हम किसी एक चीज के बारे में बात कर रहे होते हैं। वहां पर आप लोग क्या यूज करते हो? वहां पर आप लोग इनडेफिनेट ए और एन का यूज करते हो। दूसरा यूज आता है बच्चे इनका साउंड के ऊपर, जो सबसे ज्यादा जरूरी है।
जब भी बच्चे आप लोगों को ध्यान रखना है, अल्फाबेट नहीं देखना, साउंड देखनी है। ए कहाँ लगता है बच्चे? ये लगता है कॉन्सोनेंट की साउंड के साथ, यानी आप लोगों के व्यंजनों की साउंड के साथ, कॉन्सोनेंट साउंड्स के साथ ए ई आई ओ यू की साउंड्स को छोड़ के लगता है। और एन कहाँ लगता है बच्चे? एन लगता है आप लोगों का वॉवल्स की साउंड के साथ, आपके स्वरों की साउंड के साथ, जिसमें ए ई आई ओ यू नाम के वॉवल्स आते हैं। कोई भी वर्ड अगर इन वॉवल्स की साउंड से शुरू होता है तो वहां पर आप लोग एन लगाओगे, और अगर कोई भी वर्ड आपके कॉन्सोनेंट की साउंड से शुरू होता है तो वहां पर आप अ लगाओगे। ठीक है भाई, इस बात का खास ध्यान रखेंगे आप सब बच्चे। और द लगता है बच्चे जहां पर आप स्पेसिफिक चीजों के बारे में बात करते हो, यानी जहां पर आप प्रोनाउंस सॉरी प्रॉपर नाउन के बारे में बात करते हो। किसके बारे में बात करते हो? प्रॉपर नाउन के बारे में बात करते हो। मैं कुछ एग्जाम्पल्स आप लोगों को अब देने वाली हूं ताकि आप लोगों को आर्टिकल्स सही से समझ में आ जाए। ठीक है, पहला एग्जाम्पल बच्चे, जैसे मैं कहती हूँ टेबल, मैंने बोला टेबल, अब टेबल के साथ मैं अ और एन में से क्या लगाऊंगी? मैं लगाऊंगी अ टेबल। क्यों? क्योंकि टेबल शुरू हो रहा है ट से, ट एक कॉन्सोनेंट है तो इसीलिए यहाँ पर अ लगेगा। दूसरा ये एक है, अगर यहाँ पर बच्चे टेबल्स लिखा होता तो ए लगता या एन लगता? तो बच्चे याद रखना यहाँ कुछ नहीं लगता, बिकॉज पहली चीज तो ये प्लूरल है, ये अनेक है, अनेक के साथ कुछ भी नहीं लगता है, तो यहाँ पर कुछ भी नहीं आएगा। ये एन टेबल्स और अ टेबल्स नहीं होगा। पहली चीज तो आप लोगों को ये ध्यान रखनी होगी, अपने दिमागों में इस चीज को घुसा लेना होगा। दूसरी चीज देखो, जैसे मैं कहती हूँ एन एप्पल, तो एप्पल की साउंड कैसी आ रही है? ए की साउंड आ रही है, ए की साउंड के साथ आप लोग एन लगाओगे। यहां तक तो बच्चे चीजें आसान है। एन एग हमने ये बचपन में किया है, एग के साथ भी क्या लगेगा? एन लगेगा। यहां तक चीजें बच्चे आसान है। चीजें मुश्किल कहाँ होती हैं, चीजें ट्विस्टिंग कहाँ हो जाती हैं, चीजें कहां पर आकर बदल जाती हैं, वो समझना बच्चे। चीजें वहां पर आकर बदलती हैं जब कुछ ऐसा वर्ड आप लोगों को दे दिया जाए। जैसे मान लो आप लोगों को वर्ड दे दिया गया यूनिवर्सिटी, और आप लोगों को उससे पहले लगाना होगा, यूनिवर्सिटी से पहले अब आप लोगों को बताना होगा कि आप लोग अ लगाएंगे या एन। तो बच्चे आप लोग यहाँ पर खास ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर यूनिवर्सिटी में देखने को तो वॉवल है, ठीक है, लेकिन जो इसकी साउंड आ रही है ना बच्चे, वो यू की आ रही है। तो ये जो य होता है ये कॉन्सोनेंट होता है, ये स्वर नहीं होता, ये व्यंजन होता है, तो इसीलिए यहाँ पर अ यूनिवर्सिटी लगेगा और एन यूनिवर्सिटी नहीं होगा। डैश जैसे डैश आर, बच्चे आर के अंदर आ की साउंड आ रही है, किसकी साउंड आ रही है? आ की साउंड आ रही है। आ क्या है? व्यंजन है, तो यहाँ पर क्या लगेगा? एन आर। ठीक है, आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा बच्चे कि साउंड क्या आ रही है। जैसे मैं कहती हूँ डैश।
यूफोरिया। अब बच्चे देखो यूफोरिक, डैश यूफोरिक। अब यूफोरिक के अंदर बच्चे क्या आएगा, देखो यहाँ पर लिखा है यूफोरिक, इसका मतलब होता है बहुत ज्यादा खुश हो जाना। तो यहाँ पर बच्चे देखो लिखा ई है लेकिन साउंड किसकी आ रही है, यू की आ रही है, तो अ यूफोरिक होगा, अ यूफोरिक फीलिंग, इस तरीके से बनेगा ये। ठीक है, आप लोगों को इस चीज का खास ध्यान रखना पड़ेगा कि आप लोग कैसे अपने आंसर्स को बनाएंगे। वैसे ही डैश मैंने लिखा डैश एमएलए। अब एमएलए में ए की साउंड पहले आ रही है, तो ए क्या है भैया, ये तो स्वर हो गया, तो क्या लग जाएगा, एन एमएलए लग जाएगा। ये चीजें बच्चे बहुत जरूरी हैं, इन सब चीजों को आपको ध्यान रखना पड़ेगा। अगर आपने इन सब चीजों का ध्यान रख लिया तो आप लोग कभी भी आर्टिकल्स के अंदर गलती नहीं करोगे। ठीक है, मैं उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आर्टिकल्स आप लोगों को समझ में आए होंगे। ये तो थे बच्चे इनडेफिनिट। इनडेफिनिट का मतलब ये हो गया कि जहां पर आपको पता नहीं है क्या लग सकता है वहां पर आप लोग लगा सकते हो ए और एन। दूसरी तरफ आते हैं बच्चे हमारे पास द। अब आता है हमारे पास हमारा डेफिनेट आर्टिकल, और डेफिनेट आर्टिकल का नाम है भैया द। अब क्या है हमारे पास, हमारे डेफिनेट आर्टिकल्स आते हैं। डेफिनाइट आर्टिकल्स में कौन से आर्टिकल के बारे में अब हमने बात करनी है, डेफिनेट आर्टिकल्स के अंदर हमने बात करनी है द की। बच्चे जहां पर अ और एन रैंडम चीजों को बताते हैं वहां पर द स्पेसिफिक चीजों के बारे में बताता है। क्या बताता है, स्पेसिफिक नाउन्स के बारे में बताता है। अब जैसे क्या क्या बताता है, तो बच्चे ये नेम्स के ऊपर साथ लगता है, names of trees, mango tree, banana tree, ठीक है। दूसरा ये लगता है आप लोगों की रिवर्स की नेम के साथ, दी गंगा, द यमुना, ठीक है। प्लैनेट्स के नाम के साथ लगता है, ग्रहों के नाम के साथ लगता है, ठीक है। स्टार्स के नाम के साथ लगता है, और कहाँ लगता है, स्टार्स के नाम के साथ लगता है, और कहाँ लगता है, कंट्रीज के नाम के साथ लिख दिया हमने, नहीं कंट्रीज के नाम के साथ नहीं लगता है ये। और कहाँ लगता है ये, ये लगता है बच्चे आप लोगों के सेंटेंस की सुपरलेटिव डिग्री में। सुपरलेटिव डिग्री का मतलब हो गया बेटर, गुड, बेटर, बेस्ट में से, जैसे मैं कहती हूँ दी बेस्ट, दी टॉलेस्ट, सबसे लंबा। ये जो ईएससी वाली डिग्रीज होती है ना बच्चे, इन्हें कहा जाता है सुपरलेटिव डिग्री, इन सबके साथ लगता है, ठीक है। अब जैसे मैं कहती हूँ the river Ganga, the earth, the sun, galaxy के साथ लगता है बच्चे, द मिल्की वे गैलेक्सी, कोई भी चीज जो दुनिया में एक है उन सबके साथ द लगता है। जैसे मैं कहती हूँ she is dash tallest in the class, तो she is the tallest in the class, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या लगाया, यहाँ पर मैंने द लगा दिया, ठीक है। आई होप यहाँ तक आपको लोगों को बात समझ में आ गई होगी। Actually I am having a very bad very bad condition in my neck, I am not even able to move my hand, बहुत मुश्किल से ये हाथ उठ रहा है, इस तरफ तो मैं देख ही नहीं पा रही हूँ, आई कैन नॉट मूव माई गर्दन दैट साइड। तो that's why if I if I turn and see you like this तो प्लीज समझ जाना कि मेरी गर्दन नहीं चल रही है, it is not that I am being weird, okay. तो <coughs> ये है बच्चे डेफिनेट आर्टिकल्स, जहां पर आप स्पेसिफिक नाउन्स के बारे में बात करते हो। ये कहां पर नहीं लगते बच्चे। अच्छा एक और चीज, ये आपके ग्रुप ऑफ कंट्रीज के साथ लगते हैं। ये कहाँ लगते हैं? ये आपके ग्रुप ऑफ कंट्रीज के साथ लगते हैं। ऐसा इसमें ग्रुप ऑफ कंट्रीज का क्या मतलब है? तो बच्चे ग्रुप ऑफ कंट्रीज का मतलब ये हो गया, जैसे द इंडिया क्यों नहीं लगता, द यूएसए क्यों लगता है, बहुत बार सवाल आता है। क्योंकि बच्चे यूएसए क्या है, वो एक ग्रुप ऑफ छोटी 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 कंट्रीज है। The United States of America है ना, यूनाइटेड है वो, ठीक है। The check Republic, the United Arab Emirates, ठीक है, द यूरोप, इनके साथ बच्चे द क्यों लगता है? जैसे द यूएसए हो गया, द चेक रिपब्लिक हो गया, द यूएई हो गया, क्योंकि बच्चे इनके अंदर ना कंट्रीज के ग्रुप्स हैं, ठीक है। ये सब क्या है, ये कंट्रीज के ग्रुप्स हैं। ये किसके साथ नहीं लगता? नेम ऑफ कंट्रीज के साथ द नहीं लगाओगे, तभी हम द इंडिया नहीं बोलते, ठीक है बच्चे। ये फेमस पर्सनालिटीज के साथ लग जाता है, फेमस टाइटल्स के साथ लग जाता है, नॉवेल्स के साथ लग जाता है, the Arabian Nights, novels and books के साथ लग जाता है। कोई भी ऐसी चीज जो दुनिया में एक है उनके साथ ये लग सकता है, ठीक है। आई होप यहां तक आप लोगों को समझ में आया होगा। यहाँ पर बच्चे हमारे आर्टिकल्स का पहला डिटर्मिनर खत्म हो जाता है। अब सेकंड डिटर्मिनर बच्चे बहुत ज्यादा आसान है। सेकंड determiners देखते हैं क्या है। सेकंड टाइप ऑफ determiners बच्चे जो हमारे पास आते हैं उन्हें कहा जाता है ऑर्डिनल्स और कार्डिनल्स। उन्हें कहा जाता है ऑर्डिनल्स और कार्डिनल्स। ऑर्डिनल्स और कार्डिनल्स बच्चे क्या होते हैं? जहां पर बच्चे आप लोग ये कहते हो कार्डिनल्स आप लोगों के नंबर्स होते हैं। ये क्या होते हैं? ये आप लोगों के नंबर्स होते हैं। नंबर्स का मतलब हो गया one two three four, get on the dance floor. जैसे मैं कहती हूँ देयर आर थ्री चिल्ड्रन, मैंने बोला कितने बच्चे? तीन बच्चे। तो ये तीन क्या है बच्चे? ये कार्डिनल का एग्जाम्पल है, जिसमें भी आप किसी भी चीज का नंबर बताते हो वो कार्डिनल कहलाया जाता है। जैसे मैं कहती हूँ She has one dog, उसके पास कितने डॉग हैं? उसके पास एक डॉग है, तो ये वन क्या है? ये इसका कार्डिनल माना जाएगा। ठीक है, कार्डिनल बस इतना सही है कि जहां पर आपके पास नंबर्स आ जाते हैं वो कार्डिनल्स का एग्जाम्पल बन जाते हैं। अब बच्चे जिस तरीके से एक होती है नंबर और दूसरी तरफ हमारे पास होते हैं ऑर्डिनल्स। ऑर्डिनल्स क्या होती है बच्चे? जिस तरीके से वो नंबर्स होती हैं इन्हें हम रैंक और पोजीशन के हिसाब से डिवाइड करते हैं। ठीक है, ये द के साथ लगते हैं। पहली चीज ये किसके साथ लगते हैं? ये द के साथ लगते हैं। कैसे लगते हैं? ये रैंक और पोजीशन बताते हैं। जैसे मैं कहूं I got the first position in the match, मुझे क्या मिली? फर्स्ट पोजीशन मिली। I was one नहीं, I got the first position. जब भी बच्चे आप रैंक या पोजीशन के बारे में बात करोगे तो वहां पर आप ऑर्डिनल्स का यूज करोगे। I got the first position in the match, मुझे क्या मिला? मुझे पहली पोजीशन मिली हमारे मैच में। ठीक है, ये था बच्चे आपका पहला एग्जाम्पल। वैसे ही दूसरा एग्जाम्पल अब आपको मैं अगर दूं तो आ, she came third in the in the quiz. वो क्या आई? वो थर्ड आई। She came three नहीं, वो कैसी आई? She came third. तो ये क्या हो गई? ये इसकी रैंक हो गई। पोजीशन के साथ बच्चे आप लोग द का यूज करते हैं, रैंक के साथ द का यूज करना कंपलसरी नहीं है। बट I hope यहां तक आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि ऑर्डिनल्स और कार्डिनल्स क्या होते हैं। ऑर्डिनल्स होते हैं बच्चे आप लोगों की ranks and positions, and cardinals होते हैं आपके सिंपल नंबर्स। यहां पर आके बच्चे आप लोगों के सेकंड टाइप ऑफ determiners भी डन हो जाते हैं। अब बढ़ेंगे बच्चे हम लोग हमारे थर्ड टाइप ऑफ determiners की तरफ। और थर्ड टाइप ऑफ determiners बच्चे जो हम लोगों ने करने हैं उनका नाम होता है आपका डिस्ट्रीब्यूटिव, नहीं डिमॉन्स्ट्रेटिव्स। तीसरे का नाम होता है बच्चे डिमॉन्स्ट्रेटिव्स। ये बहुत जरूरी है और बहुत इंटरेस्टिंग है समझने में। डिमॉन्स्ट्रेटिव्स बच्चे हमारे पास चार तरीके के होते हैं, दिस, दैट, दीज और दोस। ठीक है, कौन से कौन से होते हैं? दिस, दैट, दीज और दोस। अब ध्यान से समझना कि ये दिस, दैट, दीज, दोस के अंदर फर्क क्या होता है। देखो, पहली चीज तो आप लोगों को क्या करनी है, आप लोगों को दिस के आगे लिख लेना है सिंगुलर। दिस के आगे लिख लेना है सिंगुलर, सिंगुलर का मतलब एक। दैट के आगे भी लिख लेना है सिंगुलर, दैट का मतलब भी सिंगुलर का मतलब एक। दिस के आगे आप लोग लिखेंगे नियर, दैट के आगे लिखेंगे आप लोग फार ऑफ। वैसे ही यहां पर आ जाइए, यहां पर आप लोग लिखेंगे प्लूरल, यहां पर आप लिखेंगे नियर, यहां पर आप लिखेंगे प्लूरल, यहां पर आप लोग लिखेंगे फार ऑफ।
अभी मैंने लिखवा तो दिया, लेकिन इसका मतलब क्या है समझा भी दो मैम। देखो बच्चे, दिस लगता है किसी भी एक चीज के साथ जो आपके पास पड़ी हो, ठीक है। दिस का प्रयोग कहाँ किया जाता है? दिस का प्रयोग वहाँ किया जाता है जब कोई चीज आपके पास पड़ी हो, ठीक है। When something is kept near you, जब कोई चीज आपके पास पड़ी हो। जैसे मैं कहती हूँ दिस हाउस इज माइन, मैंने बोला यह घर मेरा है। अब यह घर मेरा है का मतलब मैं यहाँ पर किस टर्म से बोल रही हूँ? यहाँ पर मैं इस टर्म से बोल रही हूँ कि जिस चीज के बारे में मैंने बात करी है वो मेरे पास पड़ी है। अब जैसे कि मैंने बोला कि यहाँ पर लिखा है दिस हाउस इज माइन, तो ये घर मेरा है, ठीक है, दिस हाउस। अब कौन सा? प्रॉबेबली ये नियर वाले घर की बात हो रही है, यानी ये जो पास वाला घर है ना, ये शायद से मेरा घर होगा। अब अगर मैं कहूँ कि दैट हाउस इज माइन, मैंने बोला कि नहीं यार ये नहीं, लेकिन वो वाला घर मेरा है, तो इसका मतलब क्या हो गया? मैं शायद सामने वाले को इशारा कर रही हूँ कि वो वाला जो घर है ना उस तरफ, वहाँ पर शायद वो मेरा घर है या वो मेरा घर है, उसके बारे में मैं बता रही हूँ। तो बेटा जब भी आप सिंगुलर चीज के बारे में बात करते हो, एक चीज के बारे में बात करते हो, अगर वो चीज आपके पास है तो वहाँ पर आप दिस यूज करोगे, अगर वो चीज आपसे दूर है तो आप दैट यूज करोगे। वैसे ही जब आप बात करते हो बच्चे अनेक चीजों के बारे में, प्लूरल चीजों के बारे में, और वो आपके पास है, जैसे मैं कहती हूँ these pencils, these pencils are mine, मैंने बोला कि ये पेंसिल्स तो मेरी है। अब देखो दीज यानी ये पास में पड़ी हुई पेंसिल्स के बारे में बात कर रहा है, और एक पेंसिल नहीं अनेक पेंसिल्स के बारे में बात कर रहा है, इसीलिए यहाँ पर दीज यूज किया गया है। अब वैसे ही बच्चे अगर मैं दोज को देखती हूँ तो दोज का एग्जाम्पल मैं कैसे कह सकती हूँ? दोज बॉयज आर नॉटी, वो लड़के जो वहाँ पर है वो सब शरारती हैं, ठीक है, दोज बॉयज आर नॉटी। अब देखो दोज मतलब वो दूर वाले, और बॉय नहीं बॉयज आर नॉटी, ठीक है बच्चों। आई होप यहाँ तक आप लोगों को ये कैटेगरी भी समझ में आ गई होगी और यहाँ तक किसी भी बच्चे को कोई भी डाउट नहीं होगा, चीजें एकदम क्लियर होंगी। और यहाँ पर आकर बच्चे आपके थर्ड टॉपिक ऑफ determiners भी खत्म हो जाता है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे बच्चे, फोर्थ पार्ट देखेंगे हमारे determiners का। फोर्थ पार्ट बच्चे determiners का आता है जिसका नाम होता है पॉजेसिव determiners. इन्हें कहा जाता है बच्चे पॉजेसिव determiners, और पॉजेसिव determiners थोड़े से डिफरेंट होते हैं किससे? पॉजेसिव प्रोनाउंस से। अब यहाँ पर बच्चे ये एक ऐसी चीज है जिसमें हम सबको दिक्कत होती है समझने के लिए, तो इसीलिए मैं आप लोगों को यहाँ पर समझा देना चाहती हूँ कि आप इन्हें कैसे सॉल्व कर सकते हैं। देखो बच्चे, एक होते हैं पॉजेसिव determiners और एक होते हैं पॉजेसिव प्रोनाउंस। पॉजेसिव determiners जैसे कुछ वर्ड अगर मैं लिखूं तो बच्चे यहाँ पर माई और यहाँ पर यूज होता है माइन।
यहाँ पर यूज होता है माइन। अब मैम मुझे कैसे पता कि वो पॉजेसिव डिटर्मिनर है या प्रोनाउन है? तो बच्चे एक चीज का ध्यान रखना, ये हमेशा ये आपको सब्जेक्ट से पहले मिलेगा, ठीक है। ये आपको हमेशा कहाँ मिलेगा? पॉजेसिव डिटर्मिनर जो होता है ना वो आपको हमेशा सब्जेक्ट से पहले मिलेगा या ऑब्जेक्ट से पहले मिलेगा, ठीक है। किसी भी नाउन से पहले मिलेगा, सिंपल सब्जेक्ट नहीं करेंगे, नाउन से पहले कहेंगे, किसी भी नाउन से पहले मिलेगा। ये आपको हमेशा ऑब्जेक्ट के बाद मिलेगा पॉजेसिव प्रोनाउन, ठीक है। ये आपको हमेशा नाउन के पहले मिलेगा और ये हमेशा आपको ऑब्जेक्ट या नाउन के बाद मिलेगा, ठीक है। ये आपको कहाँ मिलेगा? ये हमेशा आपको नाउन के बाद मिलेगा। अच्छा कैसे मैम, समझ में नहीं आया। देखो मैं कहती हूं this is my house, house क्या है? नाउन है, नाउन से पहले माय यूज करा जा रहा है। अब मैं यहां पर लिखूं दिस हाउस इज माइन, मैंने लिखा यह घर मेरा है। नाउन क्या है? हाउस, हाउस के बाद माइन आ रहा है। आप लोगों को पॉजेसिव प्रोनाउंस के बारे में अगर एक चीज समझनी है तो वो ये याद रखना बच्चे, ये हमेशा सेंटेंस के लास्ट में यूज होते हैं, ये कभी भी सेंटेंस के बीच में नहीं आते। और दूसरी तरफ होते हैं बच्चे पॉजेसिव determiners, और पॉजेसिव determiners जो होते हैं हमारे वो हमेशा पहले लगते हैं। दिस इज माई हाउस, इसका मतलब है यह मेरा घर है, ठीक है, ये मेरा घर है। और इसकी जो टोन है ना बच्चे, इसकी जो टोन है वो बहुत ही पोलाइट टोन है कि ये मेरा घर है। ये एक स्टेटमेंट हो गई, नॉर्मल स्टेटमेंट हो गई, जनरल स्टेटमेंट हो गई कि ये मेरा घर है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ना बच्चे आती है पोजेसिवनेस, यहाँ पर आती है वो डोमिनेंस कि हाँ ये मेरा घर है, ये घर मेरा है। जैसे आपने बड़ी ही वो बोला यह है घर मेरा है। जैसे यहाँ पर आप बड़ी ही अथॉरिटेटिव टोन में बोल रहे हो, यहाँ पर आपकी जो टोन है बच्चे वो बहुत ज्यादा अथॉरिटेटिव है। यहाँ पर आप बड़े ही रोब के साथ इस बात को बोल रहे हो, यह घर तो मेरा है, और वो बोलते हैं ये मेरा घर है। तो ये बच्चे दोनों के अंदर फर्क है, पॉजेसिव प्रोनाउन और पॉजेसिव डिटर्मिनर के बीच में। determiners से मैंने क्यों कराया है, बिकॉज ये एक ऐसा डिफरेंस है बच्चे जिसमें बहुत सारे बच्चों को गलतियां होती हैं। अब जैसे यहाँ पर बच्चे लड़कों के लिए हिज या हिज का यूज होता है, जैसे मैं कहती हूँ हिज फ्रेंड्स आर कमिंग, जैसे मैंने बोला उसके दोस्त आ रहे हैं, ठीक है, फ्रेंड से पहले हिज यूज हो रहा है, तो ये क्या हो गया, ये पॉजेसिव डिटर्मिनर हो गया, उसके दोस्त आ रहे हैं। अब मैं यहां पर लिखती हूं, ये हमेशा लास्ट में यूज होता है, all the friends are his. यहां पर हिज का मतलब है उसके, सारे दोस्त उसके हैं, वहां पर है उसके दोस्त आ रहे हैं, ये सारे दोस्त उसके हैं, है ना। तो बच्चे ये हिज, हर्स, योर्स, इनके लास्ट में हमेशा एस होता है, आरसेल्व्स, ठीक है, देयर्स, इनके लास्ट में बच्चे आपको हमेशा एस मिलेगा और ये नॉर्मल में आपको मिल जाएंगे। पोसेसिव determiners कौन से कौन से होते हैं हमारे पास? My, his, her, your, their. ये क्या एग्जाम्पल्स है बच्चे? ये एग्जाम्पल्स है पोसेसिव डिटर्मिनर के। जैसे मैं कहती हूं हर हेयर आर टाइड, उसके बाल बंधे हुए हैं, तो ये हर हेयर, हेयर से पहले हर आ रहा है। Your pencil box is lost, तुम्हारा पेंसिल बॉक्स खो गया है, तुम्हारा पेंसिल बॉक्स, ठीक है, ठीक है। यहां पर आप लोग इन्हें सेंटेंस की स्टार्टिंग में भी लगा सकते हो, लेकिन ये किसी भी नाउन से पहले लगते हैं उसके बारे में बताने के लिए कि ये उसका है, ठीक है। वो प्रॉपर अथॉरिटी नहीं जमाता, लेकिन उसके बारे में ये चीज उसकी है उतना हमें बताता है, ठीक है भाई। तो आई होप ये आप लोगों को समझ में आया होगा। मैं कहती हूँ फॉर एग्जाम्पल अगर मैं लिख दूं this pencil box of yours is lost. अब अगर ये सेंटेंस देखा जाए तो दिस पेंसिल बॉक्स, ये पेंसिल बॉक्स जो तुम्हारा है वो खो गया है। तो यहां पर बच्चे ये जो एग्जाम्पल है ना, ये पोजेसिव प्रोनाउन वाला एग्जाम्पल है, और यहाँ पर जो टोन है ना बच्चे आपकी, वो बहुत ही पोजेसिव है। वो जो पेंसिल बॉक्स था ना तुम्हारा, वो खो गया है, ठीक है। यहाँ जो टोन है वो कैसी है, जो टोन है वो पोजेसिव है, ठीक है। उम्मीद करती हूँ बच्चों आप लोगों को यहाँ तक सब कुछ समझ में आ गया होगा। चलो अब आगे बढ़े। अब बढ़ते हैं बच्चे हमारे लास्ट कैटेगरी ऑफ determiners की तरफ, जो सबसे जरूरी determiners हैं करने वाले, जिनका नाम है बच्चे क्वांटिफायर्स। अब हम लोगों ने क्या करना है, अब हम लोगों ने एक और कैटेगरी ऑफ determiners करना है जिनका नाम है बच्चे क्वांटिफायर्स। क्वांटिफायर्स के बारे में बच्चे जब हम पढ़ते हैं तो क्वांटिफायर्स को हम लोग दो भागों में डिवाइड कर देते हैं। कौन से कौन से में? एक तो बच्चे हम इन्हें काउंट करते हैं, अन, मतलब एक तो हम इन्हें टारगेट करते हैं या रखते हैं अनकाउंटेबल के अंदर, और दूसरे बच्चे हम लोग रखते हैं काउंटेबल के अंदर। एक किस में जाता है अनकाउंटेबल में और एक जाता है काउंटेबल में। अब इन दोनों में क्या फर्क होता है बच्चे, काउंटेबल अनकाउंटेबल में क्या फर्क होता है पहले वो समझ लेते हैं। देखिए भाई, काउंटेबल का मतलब होता है जिनको आप एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात, आठ, नौ, दस से इंफिनिटी की गिनती में गिन सकते हैं। ये कैन बी काउंटेड। इनकी सबसे बड़ी खासियत क्या है कि इनको आप एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह करके गिन सकते हो, इनको आप गिन के लिख सकते हो। लेकिन अनकाउंटेबल का मतलब क्या है? कैन नॉट बी काउंटेड, ये लोग गिने नहीं जा सकते। अब जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको दूं बुक्स, बुक्स को आप गिन सकते हो, एक बुक, दो बुक, सौ बुक, पचास बुक, हजार बुक, दो हजार बुक, ये नंबरों में आ सकती है, ये गिनती में आ सकती है। लेकिन अगर बच्चे मैं ऑयल बोलती हूँ, oil, one oil, two oil, three oil, four oil, five oil, six oil, नहीं होता, नहीं जाएगा। लेकिन अब हम इन्हें गिने कैसे, क्योंकि अगर हम इन्हें गिनेंगे नहीं तो हमारा काम कैसे चलेगा। ये काउंट नहीं होते बच्चे, अनकाउंटेबल नाउन काउंट नहीं होते। ये क्या होते हैं? ये मेजर किए जाते हैं, दे आर मेजर्ड, ठीक है। इनकी मेजरमेंट ली जाती है, लीटर्स के अंदर इनकी मेजरमेंट आती है बच्चे, किलोमीटर के अंदर इनकी मेजरमेंट आती है, रुपीस के अंदर इनकी मेजरमेंट आती है, केजीज के अंदर इनकी मेजरमेंट आती है। ये वो चीजें हैं बच्चे जिनको आप एक, दो, तीन, चार करके नहीं गिन सकते, इनके लिए हमें मेजरमेंट की जरूरत पड़ती है। इनको हम कैसे गिनते हैं? इनको हम मेजरमेंट के थ्रू मेजर करते हैं। जैसे मैंने बोला, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मैं आप लोगों को दिखाऊं, अगर मैं बोलती हूं वन लीटर ऑयल, मैंने लिखा वन लीटर ऑयल, क्या लिखा? वन लीटर ऑयल मैंने लिखा। अब ऑयल कितना? एक लीटर ऑयल, दस लीटर ऑयल। तो मैंने यहां पर क्या किया, मैंने उस पॉइंट को एक्सप्लेन कर दिया, मैंने उस पॉइंट को इलेबोरेट कर दिया ये लिखकर कि उसकी कितनी मेजरमेंट है। ये बड़ा गंदा लिखने में आया। दस litre oil, one bowl sugar, चीनी नहीं गिन सकते, वन केजी राइस, है ना। तो बेटा अनकाउंटेबल वर्ड्स वो हो गए जिनको आप गिन नहीं सकते, मेजर कर सकते हो, और काउंटेबल नाउन वो हो गए जिनको आप गिनती में लिख सकते हो। जैसे मैंने लिखा thirty pens, ten buses, eight planets, stars नहीं गिन सकते अब हम। तो अब इनको हम मेजर कैसे करेंगे, इनके साथ क्या-क्या वर्ड्स यूज हो सकते हैं बच्चे। तो जब बच्चे आप लोग बात करते हो किसकी, जब आप लोग बात करते हो अनकाउंटेबल की, तो इनके साथ आप एक वर्ड यूज करते हो मच, और जब आप बात करते हो काउंटेबल की तो इनके साथ आप एक वर्ड यूज करते हो मैनी। मच और मैनी इन लोगों के साथ यूज होता है। पहले समझो कि मच कहाँ यूज होगा। जैसे मैं कहती हूं there is much oil in the jar, मैंने बोला अभी बहुत ऑयल है, मच ऑयल है। ऑयल कैसा? अनकाउंटेबल। अनकाउंटेबल के साथ क्या लगाऊंगी? मच लगाऊंगी। There is much oil in the jar, इसमें many oil in the jar नहीं लगेगा। जैसे मैं कहती हूं there are many pens in the drawer. कितने हैं? Many pens in the drawer. बेटा मैनी लगते ही का मतलब ये है कि इन चीजों को आप गिन सकते हो। पेन्स कैसे हैं? पेन काउंटेबल है, तो काउंटेबल के साथ आप लोग क्या लगाओगे? मैनी लगाओगे, ठीक है। इनके साथ आप क्या लगाओगे? मैनी लगाओगे। अब जैसे हम, हम किसी को बोलते हैं I love you, I love you very much, क्या होता है? ऐसे होता है ना, I love you very much. यहां पर मच क्यों लग रहा है बच्चे? क्योंकि लव को आप गिन नहीं सकते, अनकाउंटेबल है, इसको आप मेजर कर सकते हो, वो भी रियलिटी में नहीं कर सकते, एक्शन से मेजर कर सकते हो। I love you very many नहीं कहते, I love you very much कहते हैं। क्यों? <coughs> क्योंकि ये एक इमोशन है और इमोशंस जो होते हैं वो अनकाउंटेबल एंटिटी के अंदर आते हैं। याद रखना बच्चे, ये बहुत जरूरी चीजें हैं। जैसे मैं कहती हूं there is not dash milk for tea. आप लोगों के लिए बच्चे ये सवाल होमवर्क रहेगा। ऑप्शन है मच और मैनी। आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देंगे, ठीक है। आप लोग मुझे कहाँ आंसर देंगे? कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देंगे कि यहाँ पर क्या आएगा, मच आएगा या मैनी आएगा। सेंटेंस है there is not dash milk for the tea. Option है मच और मैनी, ठीक है। आपके पास ऑप्शन है मच और मैनी। आगे बढ़े, आगे बढ़े। अब बच्चे क्वांटिफायर्स के अंदर हमारे पास और भी कई चीजें आती हैं। जैसे बच्चे हमारे पास आता है एक बहुत जरूरी डिफरेंस, एक होता है वर्ड फ्यू और एक होता है बच्चे हमारे पास लिटिल। एक वर्ड हमारे पास होता है फ्यू और एक वर्ड होता है हमारे पास लिटिल। ये दोनों बहुत जरूरी कॉन्सेप्ट हैं, तो आप लोग बहुत ध्यान लगा के इस चीज को सुनेंगे। बच्चे देखो, फ्यू ये लगता है नेगेटिव सेंस के अंदर, नेगेटिव सेंस के अंदर, और ये कहाँ लगता है लिटिल? ये लगता है बच्चे नेगेटिव सेंस के अंदर। अच्छा मैम दोनों नेगेटिव सेंस के अंदर हो गए, तो मैम हमें कैसे पता लगेगा कि, अ, काउंटेबल के साथ कौन सा लग रहा है, अनकाउंटेबल के साथ कौन सा लग रहा है? तो बच्चे याद रखना, जब भी आप काउंटेबल के बारे में बात करोगे, किसके बारे में? काउंटेबल के बारे में, कोई चीज जिसको आप गिन सकते हो उसके साथ आप फ्यू लगाओगे, और कोई भी ऐसी चीज बच्चे जिसको आप गिन नहीं सकते, अनकाउंटेबल, उसके साथ आप लोग लिटिल लगाओगे। इसका मतलब है ना के बराबर, ठीक है। फ्यू और अनलिटिल का मतलब है ना के बराबर, बिल्कुल ऑलमोस्ट कुछ भी नहीं है। जैसे मैं कहती हूं आई हैव फ्यू फ्रेंड्स, मैंने बोला मेरे पास बड़े कम दोस्त हैं। अब ये फ्यू फ्रेंड्स जो है ना, ये एक नेगेटिव सेंस दे रहा है कि यार मेरे पास तो ज्यादा दोस्त ही नहीं है, तो मैंने बहुत दुख से बोला है। फ्रेंड्स कितने हैं भैया? फ्रेंड्स को 1 2 3 4 में आप गिन सकते हो, है ना। तो आई हैव फ्यू फ्रेंड्स, इनको गिना जा सकता है। जैसे मैं कहती हूं there is little sugar, there is little sugar for dessert, for, uh, sweets. मिठाई के लिए यार चीनी कम है, ठीक है। लिटिल ये नेगेटिव सेंस दे रहा है कि शायद उतनी चीनी के अंदर हमारा काम नहीं हो पाएगा। अब शुगर कैसी है? शुगर अनकाउंटेबल है, तो याद रखना बच्चे अनकाउंटेबल चीजों के साथ आप लोग क्या लगाओगे? आप लोग लगाओगे लिटिल और फ्यू लगाओगे आप लोग काउंटेबल चीजों के साथ। आई हैव फ्यू फ्रेंड्स, जैसे मैं कहती हूँ दे हैव फ्यू पासेस, उनके पास पासेस तो हैं लेकिन कम है। तो यहाँ पर मैं वापस से इसके नेगेटिव सेंस के बारे में बात कर रही हूँ। और यहाँ पर अगर मैं कहूँ पासेस यानी आपकी जो टिकट्स होती हैं वो कम है उनके पास, ठीक है। मैं कह सकती हूँ there this was little complicated to complete. अब ये जो कॉम्प्लिकेशन है बच्चे, इसको आप गिन नहीं सकते कि वो कितना कॉम्प्लिकेटेड है, कम है, ज्यादा है, तो इसीलिए आपने क्या यूज किया, आपने यहाँ पर लिटिल का प्रयोग किया। अब ये तो थे बच्चे इसके नेगेटिव सेंस वाले वर्ड्स। वैसे ही इनके पॉजिटिव सेंस वाले वर्ड्स भी होते हैं, जिसमें आप लोग बात करते हो अ फ्यू की और आप बात करते हो अ लिटिल की। जहाँ पर आपका फ्यू और लिटिल नेगेटिव सेंस में यूज किए जाते हैं, वहीं पर अ फ्यू और अ लिटिल पॉजिटिव सेंस के लिए यूज किया जाता है। ये किसके लिए यूज किया जाता है? ये पॉजिटिव सेंस के लिए यूज किया जाता है, अ फ्यू और अ लिटिल। ये दोनों किस लिए यूज किए जाते हैं बच्चे? ये यूज किए जाते हैं आपके पॉजिटिव सेंस के लिए। ये पॉजिटिव सेंस हम लोग यहाँ भी लिखेंगे। ये दोनों किसके लिए यूज किए जाते हैं? पॉजिटिव सेंस के लिए यूज किए जाते हैं। और ये बात तो हमें समझ में आई गई है कि ये लगता है बच्चे काउंटेबल चीजों के साथ और ये लगता है आपका अनकाउंटेबल चीजों के साथ, है ना। अब जैसे मैं कहती हूँ सेम सेंटेंस लेती हूँ, I have a few friends, I have a few friends, इसका मतलब क्या हो गया कि मेरे पास कुछ दोस्त तो हैं, मेरे पास भले ही ज्यादा नहीं हो लेकिन कुछ तो है, सम तो है कम से कम, नथिंग तो नहीं है। तो I have a few friends, मेरे पास ज्यादा नहीं लेकिन मेरे पास थोड़े से दोस्त तो हैं, तो मैं खुश हूँ उस चीज से, मैं पॉजिटिवली बोल रही हूँ उस चीज को। और अ लिटिल, जैसे मैं कहती हूँ, uh, there is, there is a little sugar for, little sugar for sweets. मैंने बोला यार इतनी भी कम नहीं है, थोड़ी सी चीनी तो है। तो यहाँ पर मैंने इसको पॉजिटिव सेंस में बोला। जब भी बच्चे मैं किसी भी चीज को पॉजिटिव सेंस के अंदर बोलती हूँ तो वहाँ पर मैं अ लिटिल का प्रयोग करूँगी, और जब भी मैं किसी भी चीज को नेगेटिव सेंस में बोलती हूँ तो वहाँ पर मैं सिर्फ लिटिल का यूज या फ्यू का यूज करूंगी। ठीक है, एक एक और एग्जांपल लेते हैं। सेंटेंस क्या थे इधर, दे हैव फ्यू पासेस। अब मैं कहती हूँ they have a few passes यार, मैंने बोला they have a few passes, ऐसा भी नहीं है कि उनके पास पासेस नहीं है, उनके पास थोड़े बहुत पासेस तो हैं। तो अ फ्यू बच्चे यहाँ पर एक उम्मीद जगाता है, एक पॉजिटिव सेंस देता है सेंटेंस को। This was a little complicated. ठीक है, अब मैं कहती हूँ that was a little complicated, that was a little complicated to be completed. मैंने बोला कि वो थोड़ा सा मुश्किल था यार कंप्लीट करने के लिए, लेकिन मैंने कर लिया। तो यहाँ पर ये अ लिटिल जो है बच्चे, ये आपके दिमाग में एक पॉजिटिव सेंस जगा रहा है कि हाँ यार वो काम मुश्किल तो था लेकिन वो काम मैंने कर लिया, I have completed that work, वो काम मैंने कर लिया है। ठीक है, क्या किया है, वो काम मैंने कर लिया है। तो मतलब जहां पर फ्यू और अ फ्यू लगता, जहां पर फ्यू लगता है और लिटिल लगता है वो नेगेटिव सेंसेस को दिखाते हैं, और अ फ्यू और अ लिटिल पॉजिटिव चीजों को दर्शाते हैं। ठीक है, अब लास्ट चीज आती है बच्चे, डिफरेंस बिटवीन सम और एनी। किनके बीच का डिफरेंस है? सम और एनी के बीच का डिफरेंस है बच्चे, जो आप लोगों को समझना है। अब इन दोनों के बीच में फर्क क्या होता है, सम और एनी में क्या डिफरेंस है। देखो बेटा, सम और एनी यहां पर कोई दिक्कत ही नहीं है, ये काउंटेबल अनकाउंटेबल इनके अंदर है ही नहीं। ये काउंटेबल के साथ भी लगते हैं और ये अनकाउंटेबल के साथ भी लगते हैं। एनी का भी सेम हाल है, ये भी काउंटेबल के साथ लगता है और अनकाउंटेबल दोनों के साथ लगता है। अब देखो बच्चे, ये लगते कहां कहां पर है। सम हमेशा आपको पॉजिटिव सेंटेंसेस में ही मिलेंगे, ठीक है, पॉजिटिव सेंटेंसेस में ही आपको सम मिलेगा, ठीक है। और एनी आपको कहां मिलेगा? ये आपको नेगेटिव सेंस के क्वेश्चन में, ये नेगेटिव सेंस के सेंटेंसेस में मिलेगा, ये आपको नेगेटिव सेंटेंस में मिलेगा और आपको क्वेश्चंस में मिलेगा, जहां पर आपसे सवाल पूछा जा रहा है वहां पर आपको एनी मिलेगा। लेकिन सवाल आता है कि मैम हमने तो सम से भी कई सवाल देखे हुए हैं, तो क्या सम के सवाल गलत होते हैं? नहीं बच्चे, ये भी आपको क्वेश्चंस में तो मिलेगा लेकिन विद अ पॉजिटिव आंसर। वो क्वेश्चन आप तभी पूछते हो जब आप इस चीज की उम्मीद करते हो कि सामने से जो आंसर आएगा वो पॉजिटिव ही आएगा। जहां पर आप उम्मीद करते हो कि सामने से जो आंसर आएगा वो पॉजिटिव आंसर ही आने वाला है। अच्छा मैम ये कैसे होगा, समझा दो थोड़ा सा। देखो मैं कहती हूं there are some children in the park, तो इस सेंटेंस में कुछ नेगेटिव है? नहीं है। ये क्या है? ये एक सिंपल सेंटेंस है और some children in the park का मतलब हो गया यहाँ पर कुछ बच्चे, ठीक है। ये क्या दिखा रहा है? ये दिखा रहा है कि कुछ बच्चे इन द पार्क। अब यहां पर मैंने बोला।
Is there any child in the park? मैंने पूछा क्या पार्क के अंदर कोई बच्चा है? तो देखो बच्चे यहाँ पर ये एनी कहाँ पर यूज हो रहा है, ये क्वेश्चन में यूज होना शुरू हो गया, ठीक है, ये क्वेश्चन में यूज होना शुरू हो गया। There are some children in the park, is there any child in the park, तो ये क्वेश्चन के अंदर हमने लगा दिया। तो ये बच्चे पॉजिटिव सेंटेंस में, ये नेगेटिव के क्वेश्चंस में। अब यहाँ पर मैं पूछती हूँ are there some children in the park. अब मैं यही सेम सवाल सम से बनाती हूँ, are there some children in the park. तो इसका मतलब क्या हो गया, इसका मतलब ये हो गया कि यहाँ पर मैं पूछ रही हूँ कि क्या पार्क में कुछ बच्चे हैं, इस उम्मीद में कि सामने वाला रिप्लाई करेगा कि यस पार्क में बच्चे हैं, हंड्रेड परसेंट पार्क में बच्चे खेल रहे हैं, ठीक है। Is there any child in the park, और कैसे ले सकते हैं, जैसे I don't have any problem with you, I don't have any problem with you, मुझे आपसे कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा यहाँ पर आ रहा है डोंट, ये नेगेटिव सेंटेंस के अंदर लगता है। I don't have some problem with you नहीं हो सकता, I don't have any problem with you. तो बच्चे ये एग्जाम्पल था एनी का कि एनी या तो लगेगा नेगेटिव सेंटेंस के अंदर या लगेगा क्वेश्चन के अंदर, और सम कहाँ लगेगा, ये लगेगा सिंपल स्टेटमेंट वाले सवालों के, सिंपल स्टेटमेंट वाले सेंटेंसेस में, और उन सवालों में जिसकी उम्मीद आप करते हो कि आंसर आपको हमेशा येस में ही आएगा। और इसी के साथ बच्चे आप लोगों के determiners हो जाते हैं खत्म। determiners के एमसीक्यू मैं आप लोगों को आपकी अगली क्लास के अंदर दूँगी, ठीक है। इसके जो determiners के एमसीक्यू हैं, determiners के जो एमसीक्यू है बच्चे, वो आप लोगों को मैं आप लोगों की नेक्स्ट क्लास के अंदर होमवर्क के लिए दे दूँगी। आप लोग वो करके मुझे कमेंट बॉक्स में बता देना। आज की क्लास में अगर किसी को कोई भी डाउट होगा बच्चे तो आप लोग मुझे डाउट को कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं, ठीक है। और किसी को कोई चीज समझ में नहीं आई है तो जरूर आप मेरे से फिर पूछिए, ताकि आप लोगों के डाउट्स को सॉल्व किया जा सके, ठीक है भाई। तो इसी के साथ बच्चे हमारे आज की क्लास हो जाती है यहीं पर खत्म। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब बच्चों को सब कुछ समझ में आया होगा। किसी का कोई भी डाउट है तो बच्चे आप लोग अपने डाउट्स में फिर से बता रही हूँ, कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और मुझे जरूर बताना कि आपको आज का लेक्चर कैसा लगा। दिवाली बच्चे ओवर हो चुकी है, पढ़ाई पर फुल फोकस करेंगे, पेपर्स बहुत ज्यादा पास है, सिलेबस खत्म करेंगे और अच्छे नंबर स्कोर करेंगे, ठीक है बच्चों। इसी के साथ खत्म करते हैं आज की क्लास को, और मैं उम्मीद करती हूँ आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। मैं निहारिका अब आप लोगों को मिलूँगी next week same day same time. तब तक के लिए बच्चों पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Good bye everyone.